ओके, देखो आप हेड मारना सीख गए या फिर वन टेप मारना सीख गए then उसका मतलब ये नहीं है कि आप प्रो बन चुके हो। एक pro player उसे बोला जाता है जो कि टफ से टफ सिचुएशन को हैंडल करके एनिमी को मार पाए। वरना आजकल के बंदे तो एक जन को क्या वन we one में हरा लेंगे स्क्रीनशॉट लेके स्टोरी लगा देंगे और खुद को राई स्टार का गुरु मान बैठेंगे।
बेटे कौन है तू?
ओके, बहुत कर लिया मजाक। ये वीडियो देखने के बाद आपका गेम प्ले कछुए से मेरी तरह हो जाएगा यानी कि बहुत फास्ट। क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगा जिससे कि आपका गेम प्ले 100% इंप्रूव हो जाएगा। यानी कि आप नूब हो then pro हो जाओगे, आप प्रो हो then आप लेजेंड बन जाओगे, और आप लेजेंड हो then आप लेजेंड ही रहोगे, लेकिन उससे बढ़कर। ओके, सबसे पहला टिप्स है रिएक्ट। मतलब कि आपके सामने एनिमी आता है ना, उस टाइम आप कितनी जल्दी रिएक्ट करते हो, यानी कि मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, उस तरीके से आपको जो भी करना है जल्दी से रिएक्ट करो। लेकिन हमारे मन में अक्सर यही चला रहता है, पीछे से जाऊं, आगे से जाऊं, सामने से जाऊं, और तब तक एनिमी हमारा काम भी तमाम कर देता है। लेकिन आपको इस तरीके से रिएक्ट नहीं करना है। हालांकि एनिमी सामने आ जाने के बाद आपके मन में ये तीन सवाल आते हैं, लेकिन इन तीन सवाल में से आपको करना क्या है वो जल्दी से रिएक्ट किया करो। आप सोच में ही पड़े रहते हो, तीनों में से क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं, ये सोच में नहीं रहना है। आपको इन तीनों में से जो भी चीज करना है ना वो जल्दी से रिएक्ट करो। देखो एक एनिमी सामने आ जाने के बाद भी आप इस तरीके से जल्दी से रिएक्ट नहीं कर पाओगे तो सोचो तीन एनिमी सामने आ गए तो आप उन तीनों को तो मार ही नहीं पाओगे ना। तो इसलिए आपको जो भी चीज करना है ना वो जल्दी रिएक्ट किया करो। आप जितना जल्दी फास्ट रिएक्ट करोगे ना उतना ही फास्ट आपका गेम प्ले एंड मूवमेंट होगा। अच्छा आपको समझ नहीं आ रहा ना, मुझे पता है ज्यादातर बंदों को ये टिप्स समझ नहीं आएगा, लेकिन आप एक चीज समझ लो, आपको गेम खेलते टाइम जो भी करना है ना वो जल्दी से किया करो। मेरा कहने का मतलब सीधा ये था, यानी कि जो भी करना है उस पर जल्दी से रिएक्ट करो एंड वो चीज को जल्दी से किया करो। मैंने इस तरीके से आपको समझाया एंड आपको अभी भी समझ नहीं आया तो मेरे घर से बादाम ले जाओ और खाओ। तो गाइज आपको बीच में डिस्टर्ब करना पड़ा, लेकिन अगर आपका दिल करे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे then मेरे चैनल में इंप्रूवमेंट होगा एंड मेरा सब्सक्राइबर आगे बढ़ेगा। कर दो यार, काहे को कंजूसी कर रहे हो, लेकिन आपका दिल करे तो सब्सक्राइब करना, आपको कोई भी मजबूरी नहीं है। एंड जो भी बंदे सब्सक्राइब नहीं करते उनको भी दिल से love you.
Two thousand.
Okay next tips, play with Adam. अब आपके मन में ये आएगा कि एडम के साथ प्ले करने से हमें क्या फायदा होगा। देखो आप एडम से प्ले करोगे ना तो आपके पास कोई स्किल नहीं होगा जिससे कि आप अपने खुद के स्किल के पावर का यूज करोगे, यानी कि आपकी स्किल में भी पावर होता है लेकिन उसका आप यूज नहीं करते हो। वो कैसे कि मान लो कि एनिमी आपको मारता है तो आपके पास वुकोंग रहता है, then आप ये सोचते हो कि मैं वुकोंग बन जाऊंगा, लेकिन आप वुकोंग को लेके ही नहीं जाओगे, एनिमी आपको मारेगा।
बाद में आप अपने दिमाग से सोचोगे कि मेरे को कुछ करना पड़ेगा क्योंकि मेरे पास कैरेक्टर तो है नहीं। इस तरीके से आप अपना खुद का दिमाग के पावर का यूज़ करोगे, ना ही तो आप वुकोंग के भरोसे रहोगे। वुकोंग का मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, सभी कैरेक्टर को ले लेना, लेकिन वुकोंग का मैंने एग्जाम्पल दिया। देखो, आप एडम लेके गेम प्ले करोगे ना तो आपका आईक्यू लेवल हाई हो जाएगा एंड आपका खुद का स्किल डेवलप होगा एंड आपका खुद का स्किल डेवलप होगा, then आपके गेम प्ले में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। और हाँ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप हमेशा एडम लेके ही खेलो, आप एडम लेके कभी कभार खेलना, आप एडम लेके खेलोगे ना बाद में आप गेम प्ले करने जाना कैरेक्टर स्किल के साथ, तो पहले आप कैरेक्टर स्किल लेके खेलते थे ना उससे भी बेटर आप खेलोगे एंड इस तरीके से आप अपने गेम प्ले को इंप्रूव कर पाओगे। और हाँ, गेम प्ले इंप्रूव करने का मैं आपको बेसिक तरीका बता रहा हूँ। बहुत सारे यूट्यूबर आपको यही बोलेंगे आपका कस्टम एचयूडी अच्छे से कर लो, आप थ्री फिंगर से खेलो, आप ये सेटिंग कर लो, आप फलाना सेटिंग कर लो। मैं भी आपको इसी सेम तरीके से बता सकता था, लेकिन कॉपी पेस्ट मुझे नहीं आता। मैं जो भी बताऊंगा अपने दम पे खुद से रिसर्च करके बताऊंगा एंड जो चीज आपको काम आता है वो चीज मैं आपको बताता हूँ। ओके, नेक्स्ट कॉन्फिडेंस। देखो, गेम प्ले करते टाइम जितना हो सके उतना अपने कॉन्फिडेंस लेवल को हाई रखो। वो कहते हैं ना कि पहले मन भूमि में खेला जाता है एंड बाद में ही रणभूमि में खेला जाता है, लेकिन मेरे जैसे पिकाचू तो मन भूमि में ही हार जाते हैं। अरे बाप रे बाप, सामने प्रो आ गया है, उसके पास एम टेन है, उसके पास कोबरा एम पी फोर्टी है। इस तरीके से हमारे कॉन्फिडेंस को हम लो कर देते हैं एंड उस टाइम एनिमी हमें पेल के चला जाता है। देखो सिंपल तरीके से समझो, आपका कॉन्फिडेंस जिस टाइम भी लो होगा ना उस टाइम आपका सीधा हाथ कांपेगा एंड आपका हाथ कांपने लगेगा, then आप एनिमी को कभी नहीं मार पाओगे। एंड ये चीज ज्यादातर टाइम होता है वन we one situation में, जब एनिमी अकेला बचता है एंड हम भी अकेले बचते हैं, उस टाइम साला हमारा हाथ कांपने लगते हैं, क्योंकि हमारा कॉन्फिडेंस लो हो जाता है, इसलिए हमारा हाथ कांपता है। पता नहीं साला कॉन्फिडेंस और हाथ को क्या लेना देना है। देखो आपके कॉन्फिडेंस को आपको इतना हाई रखना है ना कि मान लो सामने राई स्टार भी क्यों ना आ जाए, लेकिन आपको हारना नहीं है। हाँ वो बात अलग है कि राई स्टार से जीत नहीं पाएंगे, लेकिन हार भी उतनी जल्दी नहीं मानेंगे। जब तक आपके पास एक एचपी बचे ना तब तक अपने कॉन्फिडेंस लेवल को इतना हाई रखो कि एनिमी को ये लगे लगता है इसको फेक डैमेज लगा है, क्योंकि इतना मारा फिर भी मुझे ही मारे जा रहा है। एनिमी इस तरीके से सोच में आ जाना चाहिए, इतना अपने कॉन्फिडेंस को हाई रखो। लेकिन हाँ, एक गलती मत करना, ओवर कॉन्फिडेंस। देखो आप में कॉन्फिडेंस ना होना वो अलग बात है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस ये गलती मत करना। ओवर कॉन्फिडेंस में क्या होता है कि आप हद से भी ज्यादा मूवमेंट करते हो एंड हद से भी ज्यादा फास्ट बॉल डालने की कोशिश करते हो या फिर हद से भी ज्यादा वन टेप मारने की कोशिश करते हो, इसे बोला जाता है ओवर कॉन्फिडेंस। एंड वैसे तो हम नॉर्मल तरीके से प्ले करते हैं, लेकिन जब कोई भी टीममेट यहाँ पे हमें ऑब्जर्व करने आए उस टाइम हाय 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 उस टाइम हम ओवर कॉन्फिडेंस में आके शो ऑफ करने में लगे रहते हैं कि हमारे टीममेट को दिखाते हैं हम कैसा प्ले करते हैं, और उस टाइम ही एनिमी हमें बहुत ही आसानी से पेल के चला जाता है, क्योंकि उस टाइम ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से हमारी उंगलियों को हम बहुत ही तेज चलाते हैं, इसलिए हमारा बॉल नहीं गिरता। इस तरीके से सीधी गोलियां नीचे जाती है, होता है ना। तो इस तरीके से ओवर कॉन्फिडेंस में मत आया करो मेरे भाई, चाहे आपको एक टीममेट वॉच कर रहा हो या फिर तीन टीममेट वॉच कर रहे हो, लेकिन आप नॉर्मल तरीके से प्ले करते हो ना, उसी तरीके से प्ले किया करो। ओके, नेक्स्ट की ट्रेनिंग। देखो बहुत सारे बंदे का मानना ये है कि हम ट्रेनिंग प्ले करेंगे then हमारे गेम प्ले में इंप्रूवमेंट होगा, लेकिन ये गलत मैसेज है। देखो आप एंजॉय के लिए ट्रेनिंग प्ले कर सकते हो, लेकिन आप ये मानते हो कि ट्रेनिंग खेलने से मेरा गेम प्ले में इंप्रूवमेंट होगा, then वो बात गलत है। लेकिन हाँ, आप पे डिपेंड करता है, अगर आप समझदारी से एक गन लेके ट्रेनिंग में प्ले करोगे then वो गन चलाने में आपका इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा, लेकिन पूरा गेम प्ले में इंप्रूवमेंट होगा वो मैं नहीं मानता। हाँ, आपका मानना है then आपको मुबारक। ओके, नेक्स्ट कस्टम एचयूडी। देखो बहुत सारे बंदे का मानना ये है कि हमारा कस्टम एचयूडी अच्छा होगा then हमारा गेम प्ले भी बहुत ही अच्छा होगा, इसीलिए बहुत सारे बंदे क्या करते हैं, पागल एम टेन, राई स्टार या फिर वाइट ट्रिपल फोर, इनका कस्टम एचयूडी यूज करने में लगे हैं। वाह बेटे वाह। देखो दूसरे की कस्टम एचयूडी यूज करना दूसरे की जीएफ के पीछे भागने जितना महंगा पड़ सकता है, तो समझ रहे हो ना। देखो आपका जैसा भी कस्टम एचयूडी है ना उसमें प्ले करो, उसमें प्ले करके आप खुद के गेम प्ले को इंप्रूवमेंट कर पाओगे, लेकिन अदर बंदे के कस्टम एचयूडी में आप कभी भी गेम प्ले को इंप्रूव नहीं कर पाओगे। अदर बंदे का यूज मत करना, ये गलती मत करना। ओके, सो आज का वीडियो में मैं इतना ही कवर करूंगा, क्योंकि इस तरीके का वीडियो मैं नहीं बनाता हूँ, लेकिन अगर इस वीडियो पे अच्छा खासा व्यूज आता है एंड आपका कमेंट आता है नेक्स्ट पार्ट टू के लिए, तो मैं पार्ट टू जल्दी से लाऊंगा। तो आपको इसका पार्ट टू चाहिए then मुझे कमेंट करना पार्ट टू, मैं जल्दी से पार्ट टू लाने की कोशिश करूंगा। सो आज का वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो चलो गाइज, बाय बाय।